नमस्कार, स्वागत है आपका E T now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं आज का बाजार। और इस शो में आज हम आपको देंगे दिन भर का एक क्विक रिकैप, बाजार में किस तरह की चाल रही और साथ ही दिन के दौरान अहम खबरें कौन कौन सी आई, इसका एक पूरा अपडेट आपको आपके सामने रखेंगे इस शो में, जिससे कि दिन भर का एक्शन आपसे मिस ना हो। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले मार्केट के एक चेक से और हमारे साथ प्रियंका जुड़ चुकी है पूरी जानकारी लेकर। प्रियंका बताइए।
बिल्कुल, देखिए आज मार्केट एक रेंज में ही था, बहुत ही ज़्यादा क्रूशल ये हो गया क्योंकि अठारह सात सौ के आसपास आपको एक रेजिस्टेंस जोन दिख रहा है। जिस तरह से फ्राइडे के क्लोज हुए, अब तो ऑल टाइम हाई की बात बहुत दूर हो गई, लेकिन अभी बाजार स्ट्रगल कर रहा है उस बड़े रेजिस्टेंस जोन को क्रॉस करने में। लेकिन दो तीन स्पेसेस हैं जिनकी क्लियर मूव आपको दिख रही है, उसमें फार्मा, एफ एम सी जी, इनमें अच्छी खासी मूव। सुबह से आप डिफेंसिव की तरफ बाजार को टिल्टेड देखा हमने, और उसके बाद ऑटो ने भी अपनी रफ्तार पकड़नी फिर शुरू की। ऑटो वो पैक है जिसमें अच्छी मूव आ चुकी थी, बीच में थोड़ा सा एग्जॉशन था, लेकिन अब फिर से आप उन स्टॉक्स में रिन्यूड मूवमेंट देखेंगे। अगर आज के गेनर्स की पहले बात करें कि कहाँ गेनर्स थे, <clears throat> अडानी स्टॉक्स ने भी आज एक अच्छा कमबैक किया क्योंकि उन्होंने भी एक बड़ा टारगेट अपना रखा। इनफैक्ट शुक्रवार को थोड़ा सा हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद फिर से आपको एक वहाँ एक व्यू दिख रहा था, थोड़ा प्रेशर था, लेकिन अब फिर से उन्होंने अपने twenty percent year on year growth in earnings की बात की, जिसके बाद वहाँ एक अच्छा इंटरेस्ट दिखा। दूसरे स्टॉक जो फार्मा और एफ एम सी जी पैक से थे, उसमें सिप्ला जैसे काउंटर से, टाटा कंज्यूमर पे एक बड़ी रिपोर्ट सिटी की आई और ये ऑलरेडी स्टॉक चल रहा है, यहाँ पर बड़े लेवल से एक हज़ार बीस के लेवल्स की बात की जा रही है और वहाँ पर एक अच्छा मोमेंटम आपको दिखा। फार्मा स्टॉक्स में already Divi's lab, doctor Reddy जैसे काउंटर, सन फार्मा जैसे काउंटर्स में मूव है, मिड कैप में लॉरस लैब जैसे काउंटर्स में मूव है, शिल्पा मेडिकेयर का राइट्स इशू आना है, तो फार्मा स्पेस अच्छा बजिंग दिख रहा है। एफ एम सी जी पैक में अच्छी मूव दिख रही है, आज फिर से आपको बाजार उसी टिल्टेड में दिखाई दिया। अगर आप ऑटो में बात करें तो वहां पर भी न्यूज़ का भी एक ट्रिगर था। मारुति इनफैक्ट अब पचानवे सौ के पास बढ़ता हुआ वहां आपको मूव दिखी। हीरो मोटोकॉर्प में आज एक मूव थी। बजाज ऑटो में तो उनके यू के में, क्योंकि उनके लिए एक्सपोर्ट मार्केट बहुत बड़ी है, ट्रायम्फ का लॉन्च होना है, वो एक की ट्रिगर था। लेकिन ऑटो एंसिलरी स्पेस में अच्छा खासा इंटरेस्ट था। टेल्बट्रोस हो, जमुना ऑटो जैसे काउंटर्स हो, उनमें अच्छी मूव थी। उसके अलावा फिर ई पी सी सेगमेंट में, क्योंकि प्लूटस वेल्थ ने हर्षा इंजीनियर, ये एक कंपनी है जिसमें खरीदा स्टेक, उसके बाद हमने देखा पूरे स्पेस में अच्छी वाइब्रेंस देखने को मिली। तो mid cap, small cap, broader market में आपको आज भी मूव दिखा और आमतौर पर यही आप देख रहे हैं कि मिड कैप और स्मॉल कैप जो है वही आउट परफॉर्म कर रहे हैं निफ्टी को, और ऐसा ही हुआ है। इंडेक्स तो बहुत ही रेंज बाउंड था, बैंक्स आप फिर से लगातार देख रहे थे, हालांकि कुछ फाइनेंस काउंटर्स थे जहां मूव अच्छी थी, पूनावाला फिनकॉर्प जैसे, बजाज फाइनेंस लास्ट आवर में जरूर रिकवर हुआ, लेकिन मूव जो थी, जो लीडरशिप थी आज वो क्लियरली आपको फिर से डिफेंसिव साइड पर ज़्यादा दिखी। फार्मा, एफ एम सी जी और तीसरा जो बड़ा स्पेस था वो ऑटो था। Energy pack, real estate pack, ये क्लियरली लगातार थे आज के दिन में।
हम्म बिल्कुल। तो आ, यहाँ पर हमने देखा कि एक्शन दिख रहा था और फार्मा स्पेस आज चल रहा था और बाकी सारे सेक्टर अपडेट भी अभी प्रियंका आपको बता रही थी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बजाज ऑटो की। और आज हम देख रहे थे कि बजाज ऑटो की बुलेट को चुनौती देने की तैयारी में है। सत्ताईस जुलाई को ट्रायम्फ के करार के साथ पहली बाइक लॉन्च होने वाली है। बजाज का दांव क्यों है अहम और डिटेल के साथ मौजूद है सृष्टि। सृष्टि बताइए।
जी हाँ, मिड साइज बाइक सेगमेंट पर है बजाज ऑटो की नज़र, जहां पे जितनी भी महंगी बाइक्स अब आ रही हैं उनमें कहीं ना कहीं जो कंज्यूमर्स हैं उनका रुझान बढ़ते हुए नज़र आ रहा है और अब बजाज ऑटो उसी सेगमेंट में एक बड़ा ही तरीके से एंट्री लेने की तैयारी कर चुका है, जहां पे छः साल की पार्टनरशिप के बाद जो कि बजाज ऑटो और ट्रायम्फ के बीच में थी, पहली बाइक ये लॉन्च करने जा रहे हैं, जहाँ पे लंदन में ये दो बाइक्स की अनवीलिंग करेंगे। ये दोनों ही पार्टनरशिप ने मिलकर ये बाइक बनाई है, जहां पे लंदन में इसका एक ग्लोबल लॉन्च होगा और भारत में पाँच जुलाई को ये बाइक का लॉन्च करने वाले हैं, जहां पे कंपनी दो पर्टिकुलर बाइक रोडस्टर और स्क्रैम्बलर ये मोटरसाइकिल्स को अनवील करने वाली है। और अगर आप देखेंगे ये पर्टिकुलर बाइक की कुछ खासियत, जो कि तीन सौ पचास टू चार सौ सी सी के बीच में ये बाइक आती है, जो कि हैवी बाइक्स में मानी जाती है। और साथ ही साथ इसके अलावा इसकी जो कीमत है वो करीब ढाई लाख से आ, करीब पौने तीन लाख के आसपास बताई जा रही है। अब काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा देखना कि किस तरीके की प्राइसिंग करती है बजाज ऑटो, क्योंकि ये जो पूरा सेगमेंट जो हम बात कर रहे हैं टू फिफ्टी सी सी से ऊपर वाली बाइक्स का, यहाँ पे रॉयल एनफील्ड की बुलेट कह लीजिए या फिर रॉयल एनफील्ड की जो अन्य बाइक्स हैं उनका डोमिनेंस है। नब्बे परसेंट से ज़्यादा मार्केट शेयर रॉयल एनफील्ड ही होल्ड करता है, जो कि है आयशर मोटर्स। और इसके अलावा अगर हम ये सेगमेंट को देखें तो जहाँ पे छः परसेंट पूरी मोटरसाइकिल में इसका कंट्रीब्यूशन था एफ वाई ट्वेंटी वन में, एफ वाई ट्वेंटी थ्री में जाके आठ परसेंट बढ़ गया है, जो कि आप देखेंगे कि धीरे धीरे करके अब कंज्यूमर्स का भी रुझान इसमें आ रहा है। तो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि प्राइसिंग किस तरीके की होती है, क्योंकि आप कंपेटिटर्स को देखें तो रॉयल एनफील्ड की क्लासिक थ्री फिफ्टी, हंटर, साथ ही होंडा, येज़दी, हार्ली डेविडसन जो अभी लॉन्च होने वाली है, ये सभी कंपेटिटर्स होंगे। क्या कुछ प्राइसिंग की जाती है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। कितनी डिस्ट्रीब्यूशंस होते हैं, क्योंकि फिलहाल जो है दस से बारह सिटीज़ में ही बजाज ऑटो ट्रायम्फ की डीलरशिप होल्ड करती है, तो उसके क्या एक्सपेंशन प्लान्स हैं, ये सारी चीज़ों पे ज़रूर नज़र रहेगी। पर जी हाँ, बड़ी तैयारी बजाज ऑटो की तरफ से और ये पर्टिकुलर लॉन्च पे खासी नज़र हमारी बनी रहेगी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सृष्टि आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। अब दूसरी खबर का रुख करते हैं और आज फोकस में था आदित्य बिरला कैपिटल। आ, क्या खबर आ रही है इस कंपनी से जुड़ी, ये बताने के लिए शरील हमारे साथ मौजूद हैं। बताइए शरील।
हमें सूत्रों से ये खबर मिली है कि ए बी कैपिटल इस हफ्ते अपना क्यू I P launch कर सकता है और हम हमें ये भी जानकारी आई है सोर्सेस के हवाले कि क्यू I P का size about one thousand seven hundred fifty crore rupees के आसपास हो सकता है। हम ये जानते हैं कि सेवरल बहुत सारे सॉवरेन फंड्स ने इनिशियली इंटरेस्ट दिखाया है ए बी कैपिटल के क्यू I P के लिए और जो हमें अभी जानकारी ये मिल रही है कि ये जो क्यू I P है इस हफ्ते ही लॉन्च हो सकता है। अगर आप याद करें कि मई मई के ग्यारह तारीख को बोर्ड ने अप्रूवल दी थी तीन हज़ार करोड़ रुपए जुटाने के लिए और अभी हम ये जानते हैं कि इस हफ्ते ही ए बी कैपिटल का क्यू I P आ सकता है और वो क्यू I P का साइज़ एक हज़ार सात सौ पचास करोड़ के आसपास हो सकता है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया शैल आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आज फोकस में था पीबी फिनटेक का भी स्टॉक। आ, शेयर में काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिल रही थी और इसके पीछे की वजह क्या है ये बताने के लिए हर्ष हमारे साथ मौजूद हैं। हर्ष बताइए।
जी हाँ, तो जो पीवी फिनटेक का मैनेजमेंट सजेस्ट कर रहा है कि कंपनी वो मार्केट को टैप कर रहा है जो कि करंटली फुल्ली टैप नहीं है, तो वो एक पॉजिटिव है और एक अच्छा ग्रोथ रनवे भी मिलता है ऐसी कंपनीज को। जब लार्जली देखा जाए तो वो कहते हैं कि अस्सी परसेंट जो उनके कस्टमर्स वो सोर्स करते हैं ऑर्गेनिकली सोर्स करते हैं, तो थ्रू थर्ड पार्टी नहीं सोर्स करते हैं। और कहते हैं कि ये कस्टमर्स उनको एक डेटा उनको प्रोवाइड करते हैं जिसके वजह से अक्रॉस प्रोडक्ट्स वो करेक्ट तरीके से प्रोडक्ट्स सेल कर सकते हैं और उनका क्रेडिट प्रोडक्ट्स भी है क्योंकि पैसा बाज़ार वो ऑपरेट करते हैं, तो ना ही insurance products but also credit products उनको क्रॉस सेल कर सकते हैं। जब टेक्नोलॉजी की बात करें, वो कहते हैं कि उनके जो आ, उनका जो टेक स्टैक है वो इंश्योरेंस पार्टनर्स को सुपीरियर कस्टमर प्रोफाइल्स प्रोवाइड करता है, जिसके वजह से बेटर रेट्स भी मिलते हैं और customers correct rates correct pricing मिलता है दोनों पार्टीज़ को, इंश्योरर्स को भी और कस्टमर्स को भी। वो ये भी कहते हैं कि इनफैक्ट उनका जो चैनल है वो बेस्ट मोर्टेलिटी एक्सपीरियंस देता है अक्रॉस ऑल चैनल्स। ये उनका कहना है कि उनको जो फीडबैक मिला है विथ रिगार्ड टू इंश्योरर्स से ये पर्टिकुलर फीडबैक मिला है। ऑफ कोर्स जो पैसा बाज़ार है वो कहते हैं कि पैसा बाज़ार काफ़ी अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट में काम करता है और उन उसका रनवे बहुत लंबा है, तो वो भी एक पॉजिटिव है। इन टर्म्स ऑफ नंबर्स वो उनतीस percent top line growth expect कर रहे हैं compounded annually F Y twenty six तक हायर बेस पे, और कहते हैं कि एफ वाई ट्वेंटी सिक्स में इबिटा मार्जिन्स अराउंड पंद्रह परसेंट के आसपास होगा। तो उनका twelve month I F L का ट्वेल्व मंथ टारगेट प्राइस ये पर्टिकुलर स्टॉक के लिए सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है।
हम्म बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हर्ष आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं और फोकस करते हैं कमोडिटी मार्केट से जुड़ी खबरों का। और खाने पीने की महंगाई हम देख रहे हैं कि फिर से धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो चुकी है। तुअर दाल के बाद मसालों में जीरा और अनाज में गेहूं के दाम तेजी से बढ़ रहे हैं। क्या है इस तेजी की वजह, बताने के लिए विश्वमोहन हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विश्वमोहन बताइए।
जी बिल्कुल सही कहा आपने कि तुअर के बाद अब सब्जियों तक महंगाई पहुंच चुकी है। टमाटर और उसके बाद मसाले, जीरा और गेहूं, गेहूं के दाम भी तेजी से अब बढ़ते चले जा रहे हैं और इंटरनेशनल मार्केट के साथ साथ घरेलू बाजार में भी दाम बढ़ रहे हैं। मई के लोअर लेवल, जो दो साल का निचला लेवल था इस साल मई में, वहां से दो महीने में ही पच्चीस परसेंट की तेजी आ चुकी है। विदेशी बाजारों में हफ्ते भर में गेहूं के दाम आठ परसेंट से बढ़ गए हैं और महीने भर में बीस परसेंट तक की तेजी गेहूं की कीमतों में आ चुकी है। और घरेलू बाजार में दाम बढ़ रहे हैं, इससे ओ एम एस एस यानी ओपन मार्केट के जरिए सरकार बिक्री कर रही है ताकि दाम नीचे आए, क्योंकि रिटेल में भी दाम बढ़ रहे हैं तेजी से। और साथ में सरकार ने स्टॉक लिमिट भी लगा रखी है, यानी सरकार को भी डर है कि कहीं गेहूं की महंगाई नहीं ना बढ़ जाए। और यहाँ पर भी उत्पादन, भारत में उत्पादन सरकारी लक्ष्य कम रहने की संभावना जताई गई है। और इंटरनेशनल मार्केट की बात करें तो यू एस में सूखे की स्थिति बनी हुई है। पहले जो उत्पादन बढ़ने का अनुमान था अब कम होने की संभावना अगले सीजन के लिए जताई गई है। और यूक्रेन के अनाज एक्सपोर्ट के लिए जो ग्रीन कॉरिडोर को लेकर अभी भी अनसर्टेनिटी है, सत्रह जुलाई को वो कॉरिडोर की जो समय सीमा थी, जो गारंटी समय सीमा दी गई थी रूस की तरफ से, उसको अब वापस लिया जा सकता है, ये एक चिंता की बात है। तो वहाँ से ग्रेन एक्सपोर्ट अगर ब्लैक सी के जरिए कम हो सकता है तो ये एक ग्लोबल प्राइसेस को और ऊपर में लेकर जा सकते हैं। और यही वजह है कि धीरे धीरे दाम अब घरेलू बाजार में भी बढ़ रहे हैं, घरेलू सप्लाई भी कम है और गेहूं की कीमतें बढ़ रही है। अब बात करते हैं जीरे की। जीरे के दाम अगर हम बात करें तो पिछले एक महीने में इकतीस परसेंट, हफ्ते भर में चौदह परसेंट तक दाम बढ़ चुके हैं। पिछले एक साल में अगर हम जीरे की बात करें तो एक एक सौ सत्तर परसेंट के आसपास की तेजी आ चुकी है और तीन सौ बीस परसेंट की तेजी हम पिछले तीन साल में जीरे की कीमतों में दिख चुके हैं। वायदा में भाव अंठावन हज़ार के ऊपर जा चुका है, हाजिर में दाम साठ हज़ार के ऊपर है, यानी लगातार तेजी का रुख है। एक तरफ एक्सपोर्ट डिमांड काफ़ी ज़्यादा है, चाहे वो बांग्लादेश से हो, चाहे वो चाइना से हो, और पाकिस्तान जहां हम डायरेक्ट एक्सपोर्ट नहीं करते हैं वहां पर पाकिस्तान दुबई के रूट के जरिए वहां पर जीरे का एक्सपोर्ट हो रहा है। साथ ही घरेलू सप्लाई तो कम है ही, घरेलू डिमांड भी जीरे की काफ़ी मजबूत है। और घरेलू इंटरनेशनल सप्लाई की अगर बात करें तो टर्की में, सीरिया में वहां पर खराब मौसम की वजह से यील्ड को लेकर चिंता है, जिससे जीरे के दाम लगातार बढ़ रहे हैं। यानी धीरे धीरे महंगाई का खतरा दलहन के बाद अब धीरे धीरे गेहूं, चावल और सब्जियों की तरफ भी दिखनी शुरू हो चुकी है।
हम्म बिल्कुल, तो हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे अनाज के दाम तो बढ़ ही रहे हैं और असर सब्जियों पर भी पड़ रहा है और इस बीच भारी बारिश का असर भी सब्जियों के दाम में देखने को मिला है। सबसे ज़्यादा असर पड़ा है टमाटर के दाम में और टमाटर की कीमत में पिछले एक हफ्ते में तेज उछाल देखने को मिला। देश के ज़्यादातर शहरों के रिटेल प्राइजेस अस्सी से एक सौ बीस रुपए पहुंच गई, जबकि होलसेल मार्केट में ये दाम पैंसठ से सत्तर रुपए किलो मिल रहे हैं। आ, हमारे सहयोगी अनुराग शाह ने मुंबई के लोअर परेल मार्केट का जायजा लिया।
मई के महीने में जो टमाटर काफ़ी सस्ता मिल रहा था, पंद्रह बीस रुपए किलो तक मिल रहा था, अब उसी टमाटर का जो भाव है वो सौ रुपये किलो पहुंच गया है। मैं इस समय लोअर परेल इलाके, मुंबई के लोअर परेल इलाके के एक सब्जी वेंडर के बाहर खड़ा हूं और यहां पर जो टमाटर है वो सौ रुपये किलो पहुंच गया। मैं उनसे जानने की कोशिश करता हूं, क्या वजह है कि टमाटर इतना महंगा हो गया है?
टमाटर क्या है, गर्मी ज़्यादा हो जाता है ना, गर्मी से ज़्यादा होने से टमाटर नरम और एक एक पेटी आता है तीस किलो का, और वो तीस किलो टमाटर में अगर एक पेटी को खोलेंगे तो उसमें चार पाँच किलो टमाटर ख़राब निकल जाता है।
हाँ, ओके।
और तो ख़राब की वजह से तो
तो अभी आप जो पेटी ला रहे हैं ए पी एम सी मार्केट से, वो क्या भाव आ रही है?
अभी पेटी तो अढ़ाई हज़ार रुपये पड़ता है। अगर उसको उसमें से ख़राब भी निकलता है तो उसको अपने को नब्बे रुपये किलो खरीदी पड़ जाता है, दस रुपये किलो पीछे मिलता है। ये
तो आप बोल रहे हैं कि नब्बे रुपये रुपये खरीदी पड़ रहा है। और पिछले हफ्ते तक या एक दो हफ्ते पहले तक क्या भाव था टमाटर का?
कर पचास साठ ना, ये अचानक भाव बढ़ना है, गर्मी इतना ज़्यादा हो गया ना तो टमाटर नहीं, अभी थोड़ा बढ़ने का चांस है क्योंकि बारिश लगे, पानी इसमें लगेगा ना, बारिश का पानी तो और ख़राब होता है और महंगा होने का चांस है।
पचास साठ रुपये था। और बारिश की वजह से अब आगे और लगेगा, क्योंकि अभी पिछले दो तो और महंगा हो सकता है टमाटर। तो एक हफ्ते पहले तक जो टमाटर पचास से साठ रुपए किलो मिल रहा था, अब उसकी कीमत है वो सौ रुपये किलो हो गई है। और सब्जी वेंडर्स का कहना है कि ये जो बारिश हुई है उसके बाद इसमें और बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। Anurag Shah, E T now, Swadesh के लिए।
बिल्कुल, तो ये तो था भारी बारिश का असर और बासठ साल बाद हम देख रहे हैं कि मुंबई, दिल्ली दोनों शहरों में मानसून साथ साथ पहुंचा है। लेकिन देश के कई सारे ऐसे हिस्से हैं जहां मानसून की स्थिति काफ़ी कमज़ोर भी है। इसके पीछे क्या वजह है और आगे मानसून की प्रोग्रेस कैसे रह सकती है, ये बताने के लिए विश्वमोहन हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विश्वमोहन, बताइए।
देखिए, सबसे पहले दिल्ली और मुंबई की बात करें तो हालांकि दिल्ली पे मानसून की एंट्री जो हुई है समय से दो दिन पहले हुई है। आमतौर पे सत्ताईस जून को मानसून की दिल्ली में एंट्री होती है, लेकिन इस बार पच्चीस को हुई है। लेकिन मुंबई में दो हफ्ते देरी से मानसून की एंट्री हुई है। आमतौर पर ग्यारह जून के आसपास मानसून की एंट्री हो जाती है मुंबई में, लेकिन इस बार काफ़ी दो हफ्ते की देरी से आज इसकी एंट्री हो गई है। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जो बाकी राज्य है, जो एग्री के अहम बेल्ट है, वहाँ पर मानसून की स्थिति काफ़ी कमज़ोर है। सिर्फ राजस्थान को और गुजरात को अगर छोड़ दे तो मानसून के को लेकर ज़्यादातर देश के हिस्से हैं वहाँ पर स्थिति काफ़ी कमज़ोर है। सबसे ज़्यादा कम कमज़ोर है महाराष्ट्र, जहाँ पर छिहत्तर परसेंट सामान्य से अब तक कम बारिश हुई है। इसके अलावा बिहार, झारखंड, उड़ीसा ऐसे राज्य है जहां पर काफ़ी कम बारिश हुई है। एम पी जो एग्री का एक बड़ा बेल्ट माना जाता है, वहां पर मानसून सामान्य से अब तक पचास फीसदी कम बारिश यहां पर हुई है। पश्चिम बंगाल तीस परसेंट कम बारिश हुई है, यू पी में अड़तीस परसेंट कम बारिश हुई है। तो बारिश की स्थिति काफ़ी कमजोर है। ओवरऑल अगर पूरे देश भर के आंकड़े अगर आप देखें तो सामान्य से अट्ठाईस परसेंट अब तक कम बारिश हुई है। लेकिन मौसम विभाग को लगता है कि अब जून के आखिर तक इस स्थिति बेहतर होगी और रिकवरी की उम्मीद है और जो डेफिसिट है धीरे धीरे नैरो हो सकती है। लेकिन कुछ हिस्से ऐसे हैं जहां पर अच्छी बारिश भी हुई है। उसमें जो अच्छी बारिश जहां पर हुई है राजस्थान है, जहां पर सामान्य से दो सौ ग्यारह परसेंट ज़्यादा बारिश हुई है। इसके अलावा गुजरात और दिल्ली दो ऐसे और जगह है जहां पर अच्छी बारिश हुई है। लेकिन ज़्यादातर हिस्से ऐसे हैं जहां पर बारिश बहुत ही कम हुई है। मानसून की एंट्री होने के बाद भी वहां पर मानसून की जो रफ्तार है वो काफ़ी धीमे धीमे है। इसके पीछे वजह यह भी बता रही जा रही है कि बिपरजॉय चक्रवात की वजह से काफ़ी सारे जो नमी है वो अपनी ओर खींच लिया था, वो इस वजह से भी वहाँ पर बारिश कम हुई थी। लेकिन कुछ राज्य हैं बिपरजॉय तूफान की वजह से उसका फायदा भी हुआ। लेकिन आगे स्थिति अब धीरे धीरे बेहतर होगी, ऐसा मौसम विभाग का कहना है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया विश्वमोहन आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो ये मानसून की प्रोग्रेस को लेकर एक छोटा सा अपडेट। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।